Hello friends, study with Mayank के करंट अफेयर सेशन में आपका स्वागत है। ये current affair SSC, banking, railway, state PCS, CDS, CAPF, NDA और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है 18 December 2021। तो चलिए आज का करंट अफेयर शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, भारत में विजय दिवस प्रतिवर्ष निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन ए 16 दिसंबर, ऑप्शन बी 12 मार्च, ऑप्शन सी 14 अप्रैल, ऑप्शन डी 13 मई। देखिए, भारत में 16 दिसंबर को प्रतिवर्ष विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह 1971 के युद्ध में भारत की विजय का प्रतीक है और भारत और पाकिस्तान के बीच 1971 का युद्ध दो मोर्चों पर लड़ा गया था। इस युद्ध की शुरुआत 3 दिसंबर 1971 को हुई थी। भारतीय फौज ने साल 1971 में 16 दिसंबर के दिन पाकिस्तानी फौज को बुरी तरह हराया था। इस युद्ध के दौरान 93,000, अ, पाकिस्तान सेना के जवानों ने आत्मसमर्पण किया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए 16 दिसंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन के पदभार निम्न में से किसने संभाला है? Option A air chief marshal V R Chaudhari, option B general M M Naravane, option C admiral R Ravi Kumar, option D इनमें से कोई नहीं। देखिए, थल सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवणे ने हाल ही में चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन का पदभार संभाला है। आपको बता दें कि सीडीएस जनरल बिपिन रावत के निधन के बाद से यह पद खाली हो गया है। सीडीएस पद के गठन से पहले आमतौर पर तीनों सेनाओं के प्रमुखों में से सबसे वरिष्ठ को चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के अध्यक्ष का पदभार सौंपा जाता था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका option B general M M Naravane. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने विवाह के लिए महिलाओं की उम्र 18 वर्ष से बढ़ाकर निम्न में से कितने वर्ष करने रखने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? ऑप्शन ए 24 वर्ष, ऑप्शन बी 25 वर्ष, ऑप्शन सी 21 वर्ष, ऑप्शन डी 28 वर्ष। देखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में महिलाओं के लिए विवाह की कानूनी उम्र 18 से बढ़ाकर 21 साल करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इस कदम से महिलाओं की विवाह की कानूनी उम्र पुरुषों के समान यानी 21 साल हो जाएगी। वर्तमान में हिंदू, सिखों, जैन और बौद्धों के लिए हिंदू विवाह अधिनियम के तहत महिलाओं की न्यूनतम आयु 18 वर्ष और पुरुषों के लिए 21 वर्ष निर्धारित की गई है। और इस कान प्रस्ताव के पारित होने के बाद जो है महिलाओं की भी जो न्यूनतम शादी की उम्र है वो आपका 21 साल हो जाएगी और पुरुषों की भी, यानी दोनों का बराबर हो जाएगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी पच्चीस वर्ष, सॉरी इक्कीस वर्ष। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
हाल ही में किस देश के दिग्गज फुटबॉलर सर्जियो एगुएरो ने सिर्फ 33 साल की उम्र में फुटबॉल को हमेशा के लिए अलविदा कह दिया है? Option A Brazil, option B Mexico, option C Colombia, option D Argentina. देखिए, अर्जेंटीना के दिग्गज फुटबॉलर सर्जियो एगुएरो ने सिर्फ 33 साल की उम्र में फुटबॉल को हमेशा के लिए अलविदा कह दिया। स्पेन के क्लब बार्सिलोना के लिए खेलने वाले स्टार स्ट्राइकर एगुएरो ने हार्ट की बीमारी के कारण फुटबॉल से संन्यास लेने का फैसला किया है। इसी साल इंग्लैंड के बड़े क्लब मैनचेस्टर सिटी के साथ एक दशक लंबा समय बिताने के बाद एगुएरो ने कुछ महीने पहले ही बार्सिलोना ज्वाइन किया था। सर्जियो एगुएरो के सीनियर प्रोफेशन करियर की शुरुआत साल 2003 में अर्जेंटीनी क्लब इंडिपेंडेंट के साथ हुई थी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी अर्जेंटीना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से कौन सा एयरपोर्ट जल्द ही देश का चार रनवे वाला पहला एयरपोर्ट बन जाएगा? ऑप्शन ए छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट, ऑप्शन बी इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट, ऑप्शन सी बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय airport, option D Netaji Subhash Chandra Bose अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट। देखिए, इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट जल्द ही चार रनवे वाला देश का पहला हवाई अड्डा बन जाएगा। हवाई अड्डे के दक्षिणी एयरफील्ड पर रनवे ग्यारह उनतीस के समानांतर एक नया 4.4 किलोमीटर लंबा रनवे तैयार किया जा रहा है। एयरपोर्ट संचालित करने वाली company Delhi international airport limited ने टर्मिनल वन के स्मार्ट एप्रन शुरू करने के मौके पर यह जानकारी साझा की है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। डेटा एनालिटिक्स कंपनी यूगॉव के एक सर्वे के मुताबिक विश्व के 20 सबसे प्रशंसनीय व्यक्तियों में किसे प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? ऑप्शन ए अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन, ऑप्शन बी रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, ऑप्शन सी भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ऑप्शन डी अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा। देखिए, डेटा एनालिसिस कंपनी यूगॉव के एक सर्वे के मुताबिक विश्व के 20 सबसे प्रशंसनीय व्यक्तियों में अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। इस सूची में पीएम मोदी ने कई प्रभावशाली हस्तियों और राजनीतिक हस्तियों को पछाड़कर आठवां स्थान हासिल किया है। प्रधानमंत्री मोदी ने अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन, रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन और पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान को भी पीछे छोड़ दिया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सार्वजनिक क्षेत्र की बिजली कंपनी एनटीपीसी ने किस राज्य के सिम्हाद्री में एकल ईंधन सेल आधारित हरित हाइड्रोजन माइक्रोग्रिड परियोजना की शुरुआत की है? Option A Bihar, option B Andhra Pradesh, option C Tamil Nadu, option D Karnataka.
देखिए, सार्वजनिक क्षेत्र की बिजली कंपनी एनटीपीसी ने आंध्र प्रदेश के सिम्हाद्रि में एकल ईंधन सेल आधारित हरित हाइड्रोजन माइक्रोग्रिड परियोजना की शुरुआत की है। बयान में कहा गया है कि यह भारत की पहली और दुनिया की सबसे बड़ी हरित हाइड्रोजन आधारित ऊर्जा भंडारण परियोजनाओं में से एक होगी। इस अनूठी परियोजना की रूपरेखा एनटीपीसी ने तैयार की है। यह भारत के लिए एक विशिष्ट परियोजना है और लद्दाख तथा जम्मू कश्मीर जैसे देश के दूर दराज क्षेत्रों को कार्बन उत्सर्जन से मुक्त करने में मददगार होगी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी, आंध्र प्रदेश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। केंद्र सरकार ने 15 December 2021 को प्रोडक्शन लिंक्ड इनिशिएटिव यानी पीएलआई स्कीम के लिए कितने करोड़ रुपए के निवेश को मंजूरी दी है? ऑप्शन ए 46,000 करोड़ रुपए, ऑप्शन बी 36,000 करोड़ रुपए, ऑप्शन सी 76,000 करोड़ रुपए, ऑप्शन डी 60,000 करोड़ रुपए। देखिए, केंद्र सरकार ने प्रोडक्शन लिंक्ड इनिशिएटिव स्कीम के लिए 76,000 करोड़ रुपए के निवेश को मंजूरी दी है। इसके तहत अब देश में सेमीकंडक्टर और डिस्प्ले बोर्ड का निर्माण किया जाएगा। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि सेमीकंडक्टर चिप्स का डिजाइन, फैब्रिकेशन और पैकेजिंग के लिए पूरा इकोसिस्टम देश में स्थापित होगा। यह सामरिक महत्व और आर्थिक आत्मनिर्भरता के इन क्षेत्रों में भारत के तकनीकी कौशल को मजबूत करेगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी 76,000 करोड़ रुपए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री ने उत्तर प्रदेश के किस शहर में काशी विश्वनाथ कॉरिडोर परियोजना के पहले चरण का उद्घाटन किया है? Option A Prayagraj, option B Ayodhya, option C Mathura, option D Varanasi. देखिए, हाल ही में प्रधानमंत्री ने उत्तर प्रदेश के वाराणसी में काशी विश्वनाथ कॉरिडोर परियोजना के पहले चरण का उद्घाटन किया है। परियोजना के हिस्से के रूप में 23 इमारतों, पर्यटक सुविधा केंद्र, वैदिक केंद्र, मुमुक्षु भवन, भोगशाला, शहर संग्रहालय, व्यूइंग गैलरी, फूड कोर्ट आदि का उद्घाटन किया गया है। वर्ष 1780 ईस्वी के बाद पहली बार इंदौर की मराठा रानी अहिल्याबाई होलकर ने काशी विश्वनाथ मंदिर और इसके आसपास के क्षेत्रों का जीर्णोद्धार करवाया था। इन, इसकी नींव मार्च 2019 में रखी गई थी। इस परियोजना की परिकल्पना तीर्थयात्रियों के लिए आसानी से सुलभ मार्ग स्थापित करने हेतु की गई थी, जिन्हें गंगा में डुबकी लगाने और मंदिर में पवित्र नदी का पानी चढ़ाने के लिए भीड़-भाड़ वाली सड़कों से गुजरना पड़ता था। परियोजना पर काम, काम के दौरान 40 से अधिक प्राचीन मंदिरों को फिर से खोजा गया। इनकी मूल संरचना में कोई बदलाव नहीं करते हुए इन्हें बहाल किया गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी वाराणसी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
प्रतिवर्ष विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए 11 दिसंबर, ऑप्शन बी 12 दिसंबर, ऑप्शन सी 13 दिसंबर, ऑप्शन डी 14 दिसंबर। देखिए, प्रतिवर्ष विश्व भर में 11 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का मुख्य उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को पर्वतीय क्षेत्र के सतत विकास के महत्व के बारे में जानने और पर्वतीय क्षेत्र के प्रति दायित्व के लिए जागरूक करना है। यह दिवस पहाड़ों के पहाड़ों में सतत विकास को प्रोत्साहित करने के लिए वर्ष 2003 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा स्थापित किया गया था। इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस की थीम सतत पर्वतीय पर्यटन रखी गई है, जो पर्यावरण दृष्टि से सतत और स्थायी पर्यटन के महत्व को रेखांकित करने और उसके समक्ष मौजूद चुनौतियों को संबोधित करने पर केंद्रित है। पृथ्वी पर्वत पृथ्वी की सतह का तकरीबन 27% भाग कवर करते हैं। पर्वत न केवल आम लोगों के दैनिक जीवन के लिए आवश्यक है, बल्कि सतत विकास की दृष्टि से भी इनका काफी महत्व है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए 11 दिसंबर। तो ये थे आज के करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, have a nice day, take care.